зач 밥s के आप में लुत देंश करेंगे और श्यान पत करेंगे यह उसके बारे में आपको बताया था कि चुह हेलेकॉपेस क्या है चर्चा बना हुआ उसके डिसकस तरकेकी कुछ खास खास बात है उसको आपको बताते हैं कि इस अप्ते आज के दिन यानि 26 सप्रेल 26 सप्रेल को मनाया जाता है वर्ड इंटेलेक्श्वल प्रॉपर्टी डे विश्व बॉध्धिक संपदा दिवस तो विश्व बॉध्धिक संपदा दिवस प्रतेक वर्ष हर एक साल 26 इसके लावा अभी भारत सरकार राश्पती ने जो भारत का एक मुख्य सत्रकता आयुक्त होता है चीफ विजलेंज कमिशनर तो मुख्य सत्रकता आयुक्त के पत पर संजय कोठारी की नियुक्ति हुई है तो जो सीवीची होते हैं विजलेंज का मतलब होता है सत्रकता जो व् करवाई करना इनका काम होता है तो वही सतरकता मुख्य सतरकता आयुक्त चीफ विश्लेंद कमिशनर कौने पॉट हुए है संजय कोठारी ठीक अभी एक और अभी एक बड़ी खबर इस बार हुई है अंतराश्टी हलके से के नासा जो अमेरिका की जो इस पेस एजैंसी है नास इंटर्वेंशन टेक्नलोजी एकसेस होने वाला यह वेंटिलेटर है यह कोविड-19 के जो संक्रमन चला है तो इसमें अमेरिका में बहुत ज़्यादे इंफेक्शन फैला हुआ हुआ है तो उसी को ध्यान में रखते हुए नासा ने बहुत कम समय में एक एक एसेसिबल जो ह इसको डबलफ पिसने किया है नासा ने नमें इसको डवलफ किया ठिक जो अंटिस है इससके लवब permitted सना हो साथ तो जो रहां है इरान ने अपना फहला जो निलितिया सेटलाइट मिलिटरि सेटला या मतलब होता है जो पगरह उन्होंने अपना डेवलफ की उपग्रह को परचबित किया गया है सैनिक जो आउशक्ताओं के पूर्ति के लिए तो उसे हो नाम दिया गया है नूर तो नूर क्या है यह इरान द्वारा विक्सित किया हुआ क्या है मिल्रेटरि सैटलाइट है जो सैनिक कारियों के लिए उप्योग किया जाएगा तीक इसके लावा 25 apraal को विश्व मलेरिया दिवस होना जाता है वर्ल्ड मलेरियाट है यह जो विश्व मलेरिया दिवस इस बार मनाय गया है इस बार के जो थीम रखी गई है जीरो मलेरिया इस बार के जो 2020 का विश्व मलेरिया दिवस है वर्ड मलेरिया डे है 25 अप्रेल इसकी थीम रखी गई है इसके लाव आभी 24 अप्रेल को पंचायत दिवस मनाए जाता है तो जो ग्राम पंचायत है तो पंचायतों के बारे में पिछले वुडियो में डीटेल में हम दो चर्चा किया गया है जो गाउं में पंचायतों से जुड़ी हुई जो समस्चायों समस्चायों को समाधान करेगी तो यह ग्राम सुराज 24 सप्रेल को भार्ट के प्रहण बंदिन ने लॉंच किया इसके लावा अभी चाइना ने टीना वेन वन यह चाइन का चीन का पहला मंगल मिश मिशन था मंगल गया था शफल पर 6पणता भारत का असी तरही तरहीं प्रहकित बास चीन में मंगल के तरफ क्या और का पहला मंगल मिशन कौहूंसा है कि तो त्यायम या तीन वेन ज्यादा सही लग रहा है तिंवन तो तीन वेन ये चाइना का मंगल मार्समिसम मंगल मिसम हाँ इसके लाभ़ि Epic तो यह बंत्र है जो केंजरी मान विकास मंत्राले है WILL पुखरिया लखन श्रू किया एक my book my friend campaign कि इस बंदी के दौर में जब सब लोग घर के ही बैठे हुए है तो इसमें आपका सबसे अच्छा मित्राप की किताबे हो सकती है तो उसी को लोगों को किताबों को पढ़ने के लिए मोटिवेट करने के लिए हैस्टेक यह चलाए गया है यह मानसमसादन विकास मंत्री जो है हमारे रमेश पुखरिया निशांक उन्होंने इसको चलाया माइबुक माइफ्रेंड केम्पेंड चिक चली इसके अलावा तेईस तारीक को तेईस अप्रेल को अंतराश्री बालिका दिवस मनाए जाता है इंटरेश्णल गल्स डे तो यह जो अंतराश्री बालिका दिवस है यह हर साथ 23 तारीक को मनाए जाता है इसी 23 अप्रेल को विश्रो पुस्तक दिवस वर्ल्ट बुक दे मनाए जाता है और इसी 23 तारीक को English Language दिवस तो जो अंग्रेजी भाशा दिव अप्रिका के सीनेटर थे गिलाइड नैंसन तो गिलाइड नैंसन ने सबसे पहले वह पर्यावण पुले के बहुत जादा चींतित रहते थे और प्रिथ्वी पर जो पर्यावरण के इस दिन पर्यावरण और पर्थवी के इतों के बारे में चयक्साइक की जाती है इसके लाव आप अभी विस्व प्रेस सुच गांग अभी आया है 2020 का तो 2020 का जो व्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है 2020 विस्व प्रेस सुच गांग इसमें भारत की जो पॉजिशन है बहुत अच्छी नहीं है भारत इस पर 1200 एस्थांग पर है इसमें इंडिया 142 हां कुशी की बात यह है कि इस पाकिस्तान थोड़ा हमसे भी पीछ है पाकिस्तान की जो पॉजिशन है इसमें 145 और हमारा जो एक और पड़ोसी है बंगलादेश बंगलादेश एक सुच्व क्यावनमें इस्थान पर है तो यह जो इंडेक्स आता है यह एम कामकोडी को एम कामकोडी CEO and MD of Union Bank अपॉइंट किये गए ठीक इसके अलावा अभी पीवी संदु जो बैंडमिंटन की खिलाड़ी है तो पीवी संदु ने एक केमपेंड लॉंच किया है आई एम बैंडमिंटन यह साफ सफाई के लिए केमपेंड लॉंच किया गया है त जैसे 21 April है 21st April 21 April को सिवि llrewし दे मनाया जाता है सिवि ll services डे civil सिवा दिवस जो सिव्ili सिवा होती है सबसे पहले इसको आदकि 2006 मनाया जा रहा है लेकिन 19 अपराल की इस तारिक क्या ओंसेप्ट है यह और ने उस सेटालिस चर्वि भारत आजा, दुखा था था उसी समय गरी म लिए सिवल सेवा को से जूजने के लिए मजबूती परदान करते हैं कोई समस्या न आने पागो तो इसलिए कि सब्सक्राइल को सेविसिस डे मनाए जाता है इस दिन सब्सक्राइब को सिविल सेवा को इस डेंडिया कहा था भारत का सपाती धाचा है Built of 2001 को ही मना कि यह बूंद कुष मनाया जाता विश्व रशिनात् मत्ता और नवाचारट दिवश मना जाता है 기가 क ? इसके अलाबा एक एतिहासिक घटना भी इस अफ़ती खी है जो बहुत बड़ी है हुआ यह था कि 1977 में उस समय रूस रशी आईए ससार से त्रूप से था तो उस रूस ने चेर्णोबिल में एक बहुत बड़ा अपना अटॉमिक रेक्टर लगाय था परमाणो सभ़ाय गया था उसी अटॉमिक रेक्टर में 26 सप्रेल 1986 को जो है कि दुरगटना हो गए थी और उसको बॉयलर फड़ गया था जिसकी वजह से बहुत बड़ा एक नुक्लियर एक्सिदेंट हुआ परमाण दुरगटना हो थी जिसे माला जाता है कि 84 लाख लोग 84 लाख लोग डैरिक्लिस से प्रभावित हुए थे उस नुक्लियर एडि को ध्यान में देते रखते हुए कि सावधान ही बढ़ती जाए ताकि अटामिक रिक्टर्स को जादा नुक्सान न पहुंचाया जाए आरे अटामिक रिक्टर्स को मजबूती दी जाए क्योंकि यह जो चेर्नोबिल के दुरगटना थी यह बहुत बड़ी से अब दूसरा टॉपिक आज का हम लोग का है हेलिकॉप्टर मनी तो जो हेलिकॉप्टर मनी का जो कॉंसेप्ट है हेलिकॉप्टर मनी का कॉंसेप्ट अभी चर्चा में इसलिए आला है कि अभी कोविट का जो संकर चला था तो इसके वज़े से अर्थवयोस्ता बिल्कुल भूरी तरीके से तूटी हुई है लोगों के पास रोज्यार जो थे जो दिहारी मस्दूर थे यह को दिहां को दोड़ने चीफ मिनिस्टर राओ तो उटो ने इसई हलिकॉप्टर मनी हेलिकॉप्टर मनी का कॉंसेट दिया कि सरकार को हेलिकॉप्टर मनी प्रोग्राम पर आगे भढ़ना चाहिए हेलिकॉप्टर मनी का रेक्रम चलाए जाना चाहिए तो ये हेलिकॉप्टर मनी की डिमेंड किस ने की है चंदशे का ताओ जो तेलंगाना किसी हमें अब यह हेलेकॉप्टर मनी है क्या कहां से इसकी शुरूआ थुई हेलेकॉप्टर मनी का जो कॉंसेप्ट था यह बहुत बड़े कॉनमिक्स थे मिल्टन फ्रीडमें तो मिल्टन फ्रीडमें ने मिल्टन फ्रीडमें तीक सबसे पहले और 1979 में यह प्रसाओ दिया था तो उस समय अमेरिका में मंदी चल लई थी तो उन्होंने सरकार को एक उस मंदी से निजार पाने के लिए बाहार निकलने के लिए हेलिकाटर मनी का कॉंसेफ्ट दिया था कि सरकार को चाहिए कि नोट बहुत भारी मातरा में चापे जाए प्रिंट करवा जाए क्योंकि कागेज के नोट होते हैं तो नोट सरकार बहुत भारी मातरा में प्रिंट करें और इसको सीरे सीरे लोगों में बाट दिया जाए इसको उधार की तरीक इसने डारेक्ट ऐसा ही दे करना कोई तो इससे इससे डिमान्ड का होगी जब इमांड जनड़ेट होगी तो बाकी लोगों की इंकम बढड़ेगी तो अब एककानमी की साइकल ठोड़ी जल्दी-जल्दी चलेगी और उसमंदी से हम जल्दी से बाहर निकल पाएंगे. तोनोंने बताया कि सरकार को क्या करना है, अब ऐसे कैसे वर्टेंगे? तोनोंने ऐसे ही एक जनरल आइडिया दे कि सरकार को हेलिकॉप्टर में पैसा बोरा भर के लेके जाना चाहिए और उपर ही ऐसे उड़ा देना चाहिए अब जिसके जिसके किसमत में जितना वैसा आया अपना ले लिया लेकर अपना खर्श करना शुरू कर दिया यह एक उधार की तरीके से नहीं होगा पस रेनेमली ऐसे दे दिया जाए ठीक यह कॉंसेप्ट दिया थ लेकिन जो में इनकी सबसे पॉप्लर किताब भी थे फ्री टू चूज अब अभी ये चर्चा में इसलिए आया क्योंकि जो तेलंगाना सीम चंसेकर राओ ने कहा कि यहीं हेलिकॉप्टर मनी यानि भारत सरकार को भी चाहिए कि आर्वी आई से खुब धेर सारा पैसा प्रि खर्च कोई नहीं करना चाहता क्योंकि लोगों को लाग रहा है कि आगे क्या होगा कुछ आइडिया नहीं तो जब पैसा नहीं है तो लोग आगे खर्च नहीं कर रहा है जब खर्च नहीं कर तो मनी का फ्लो नहीं हो रहा है तो इससे डिमांड क्या हो गई है कम हो गई तो इससे शारे चुतर बुरी तरीकी से प्रभावित होगी और सरकार अगर भारी मत्राम लोगों को पैसा देगी तो लोग नहीं नहीं चीजे खरी देंगे जब खरी देंगे अच्छे कप्रे खरेंगे सिनेमा देखने जाएंगे गुमने फिने जाएंगे तो डिमांड क्या बाग कि randomly अगर सरकार पैसा लेती है RBI इसे उधार नहीं बस ऐसे ही बाटने के लिए तो ऐसे ही किसको देंगे पता चला है कि इसमें पहला तो करक्ष्ण शुरू होगा कि पता चला कि बड़े-बड़े मंत्री हैं नेता है पैसा आप नहीं दवा के रखना शुरू करेंगे और फिर अगर पैसा फ्री में पब्लिक को बाट दिया जाए तो फिर पब्लिक काम क्यों करेगी तो इससे लोगों की जो efficiency ही वो फरेक्प पड़ेगा अब जिसको पैसा मिल गया वो तो ठीक जिसको नहीं मिला वो कहां जाए यह बड़ी समस्य है क्योंकि ऐसी वी उस्ता छोटे देशों में चल सकती भारे तिक बहुत बड़ा देश से 130 करोड से जादे क्या पाती है तिक इससे कानुन जोस्ता को संकर्ट उत्वन हो सकता है इससे जो है कि इंफलेशन बहुत ज्यादा मनी की सप्लाई बढ़ेगी तो मुद्राइस फिति क्या होगी जैसा कि जिंबाबे में हुआ विनेजुएला में हुआ अब जिंबाबे और वेनेजुएला में वहां पर भी सरकारों ने बनाने नहीं के लिए क्या क्या था कि वहां पर लों की डिमांड कम थी तो सरकारों बढ़ाने के लिए बड़े-बड़े माता में नोट शापने शुग तो इससे क्या हुआ मनी की वैल्यू क्या हो जाएगी गिर जाएगी अब सुचिए लोग एक एक जोला नोट लेके जाते हैं एक थेले में फोड़ा सब भी लेके आते हैं तो इतनी ज़्यादे हाइपर इंफेशन कंडिक्शन उन देशों में आगे तो भारत के लिए फिलहाल अभी इतनी गुद् खतम होता है धेरेज़े करके तो बाकी फेक्ट्रियां प्रडक्शन काम शुरू होता है तो डिमांड फिर से जनरेट हो सकती है अभी इतनी जल्दी हेलिकॉप्टर मनी के प्रोग्राम की जोड़त देश को नहीं है कि धेर सारा पैसा बाढ़ दिया जाए ठीक है लोगों मे के लिए इतना ही करइंटरों आपको पता है करेंटरों आपको ज्यादा नहीं पढ़ना है डेली बश्ट दो दुट्रों हथेक्ट हर्फटे में दस पंदर फ्रस यादा आपके पास नहीं होने चाहिए यह हर अप्ते थोड़ा थोड़ा करके आप कॉलेक्ट करेंगे तब